महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में नेता विपक्ष Devendra Fadnavis ने हाल ही में कार्यक्रम में हिस्सा लिया, जहां पर Devendra Fadnavis के क्रू मेंबर और मीडिया कर्मियों के साथ कहा सुनी और धक्का मुक्की की घटना सामने आई है। नई Mumbai के बेलापुर की मंदा म्हात्रे द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में विरोधी पक्ष नेता Devendra Fadnavis के साथ आए क्रू मेंबर्स और पत्रकारों के बीच हुई धक्का मुक्की और गाली गलौज का मामला तूल पकड़ लिया है। कार्यक्रम खत्म होने के बाद Devendra Fadnavis की बाइट लेने के लिए पत्रकार स्टेज के बाहर खड़े थे, जिसके बाद सवाल पूछने का सिलसिला शुरू ही हुआ था कि Devendra Fadnavis के साथ आए क्रू मेंबर ने नई Mumbai के वरिष्ठ पत्रकार से खड़े होने को लेकर विवाद शुरू कर दिया और देखते ही देखते क्रू मेंबर ने महिला पत्रकारों पर हमला भी किया। सभी इलेक्ट्रॉनिक्स और प्रिंट मीडिया के पत्रकारों ने Devendra Fadnavis के खिलाफ जाहिर निषेध जताया है। वहीं इस विवाद के बाद नई Mumbai के पत्रकारों में काफी आक्रोश देखने को मिल रहा है और Devendra Fadnavis ने अगर पत्रकारों से माफी नहीं मांगी तो उनके अगले कार्यक्रम का ये सभी पत्रकार बहिष्कार करेंगे, ऐसा कहना है नई Mumbai के पत्रकारों का। जिस तरीके से देवेंद्र, आप देख सकते हैं कि वीडियो में दिखाई दे रहा है कि जो उनके क्रू मेंबर हैं वो जो है मीडिया के कर्मियों के साथ धक्का मुक्की करते नजर आ रहे हैं। ये जो पूरा नज़ारा है ये Navi Mumbai के बेलापुर इलाके की घटना है, जहां Devendra Fadnavis वहां की विधायिका मंदा म्हात्रे द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में शामिल हुए थे। जब मीडिया कर्मी उनसे सवाल पूछने गए, उस दौरान जगह पर खड़े होने को लेकर Devendra Fadnavis के क्रू मेंबर और पत्रकारों के साथ पहले धक्का मुक्की शुरू हुई और फिर गाली गलौज, और देखते ही देखते ये विवाद काफी बढ़ता दिखाई दिया। और अब पत्रकारों ने साफ तौर से कहा है कि Devendra Fadnavis और उनके जो क्रू मेंबर हैं वो माफी मांगे, तब जाकर जो है अगला कार्यक्रम जो है उनके जो भी कार्यक्रम होंगे पत्रकार उसमें शामिल होंगे।